हेलो दोस्तो सलाम अदाब नमस्का स्वागत है जाविद खान आटो व्लोग में मैं हूँ आपका दोस्त जाविद खान दोस्तो इस चैनल पे मिलती हैं आपको धेशारी इंफरमेशन आटो मोबैल से जुड़ी हुई साथ में मिलते हैं आपको नई कार के वोकराउंड वीडि आटिका के बारे में क्या क्या चेंजिस कार के अंदर किये गए और जो प्राइज इसका बढ़ा गया है जितनी महंगी गाडी हुई है उतनी वर्त बंती भी है या नहीं बनती है तो चलिए दोस्तो करते हैं वीडियो की सुरवाद वीडियो सुरू करने से पहले आपको बत हमें दिखाएं सबस्क्राइब बटन को जरूर दबाईएगा तो दोस्तो सबसे पहले सुरुवाद करते हैं और टिका के साथ में तो दोस्तों देख सकते हैं फ्रेंसिक कुछ इस सरीके से नजर आती और वाली आटिका इसकी ग्रिल आपको नजर आती है क्रों की के साथ अवेलेवल होता है यहां पर बंपर और फोगलाइट की हाउजिंग आपको देखने के लिए मिल जाती है काफी स्टाइलिस कॉम्बिनेशन के साथ में दोस्तों वहीं बात करते हैं नहीं अटिका के बारे में तो नहीं अटिका के फ्रेंट प्रोफाइल में आपको अटिका डिजाइन बिल्कुल सेम इलने वाला है बॉनने डिजाइन में किसी भी तरीके का बदलाव आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा हाला कि ग्रिल में काफी बड़ा बदलाव आपको देखने के लिए मिलने वाला है क्योंकि ग्रिल आपको मिलेगी हापर बिल्कुल हेड लाइट हाउसिंग मिल जाती है जिसमें प्रोजेक्टर हेलोजन हेड लैम मिलता है साथ में इंडिकेटर का पाशन मिल जाता है सेम ही बंपर आपको मिल जाता है हलाके बंपर में किसी भी तरीके का बदलाव नहीं किया गया है और फोग लाइट की जो हाउसिंग है वो भ किसी भी तरीके का बदलाओ नहीं किया जया है था चलिब दोस्तों बात कर тयंब गाड़ी के रियर प्रोफाइल के बारे में तो बदूर के किस तरीके से नजर आती त populaire cuz दोनों गाड़ियों का तो रियर प्रोफाइल से आप देख सकते हैं अर्टिका का जो ऑल्ड वर्जनें वो कुछ इस शेप में आपको नजर आता था हाई स्टोप मांट अपर की तरफ आपको मिल जाता था ग्लास नोमल आपको मिल जाता था बूट की अगर बात करें तो आपको पुराने वर्जन के अंदर हाला के बूट करोम का कोई फिनीसिंग देखने के लिए नहीं मिलता था पहले बात करते हैं नहीं वाली अटिका के रियर प्रोफाइल के बारे में तो दोस्तों यहां पर कुछ कॉस्मेटिक चेंजिस आपको नजर आएंगे देखने के तो दोस्तों देख सकते हैं यह है रियर प्रोफाइल अटिका के नए वाले वर्जन का तो काफी सारे चेंजिस आपको यहां पर देखने के लिए बहुत जादा वाले तो नहीं मिलने वाला है सिफ जो इसकी बूट गेट है उसको थोड़ा सा कोस्मेटिक चेंज आप देख अगर बात करें गे तो बंपर में ही आपको मिल जाता है दोस्तों यहां पर पार्किंग सेंसर के ओप्सन फोरीग सेंसर विद्ट टू रिफलेक्टर के आप से साथ में उसके लावा रियर लाइट में आपको दिखाता हूं देख सकते हैं आपको सिबी तरीके का कोई बदल यह घ्रोम के डॉर pinky सेंसर बटन देखने के लिए दों की बाकित कहले दोस्ताते नजर हो एक Smber के लिए उसके बनें को देखने के लिए द risky लग्एस से नजर आता ड्राइबर साइट से देख सकते हैं यहां यह रव का प्रौफाइल आप नयगर वाले वरजन का तो जो आपको रियर प्रोफाइल है, उसमें भी थोड़ा सा बदलाव मिलेगा, वो मैं आपको दिखा दूँगा किस तरीक है का बदलाव मिलेगा, तो देख सकते हैं दोस्तों, जो रियर इंटियर का प्रोफाइल है, वो बहुल आपको पहले था वैसा ही नजर आएगा, जैसा है old version का interior profile, तो आपको किसी भी तरीके का कोई cosmetic changes देखने के लिए नहीं मिलेगा है हाँपर, चली बात करते हैं दोस्तों, रियर प्रोफाइल की तो ये वाला है, रियर प्रोफाइल के बन आपका नहीं वाली, अटिका के बारे में, तो बिल्कूल भी किसी भी तरीके का कोई कोस्मेटिक चेंज बगरा किसी भी तरीके का कोई चेंज आपको यहां पर नहीं मिलने वाला है तो देख सकते हैं यह है इसका नया वाला मोडल और यह साइड में है ओल्ड वाला वर्जन यहां पर हाला के सीट कवर लगें तो थोड़ा सा प्रीमियम आपको नज़र आ रहा है बाकि किसी भी तरीके का कोई चेंज आपको यहां पर नहीं मिलने वाला है तो चली दूस्तों बात करते हैं रियर में जो बदलाव आपको देखने के लिए मिलने वाला है वो दोनों गाड़ी के बूट के अंदर काफी सारा कोस्मेटिक चेंज आपको देखने के लिए मिले के कुम्बिनिशन में मिले गा हाला कि किसी भी तरीके का और बदलाव आपको यहां पर नहीं मिलने वाला है बूट में स्पेस जो है यूटलाइज वगरा करने के लिए वह आपको को मन ही मिलेगा जैसा आपको पहले मिलता था इस पेर वील के लिए दोस्तों आप नीचे के जो बॉनट डिसाइन उन पर किसी भी तरीके का कोस्मेटिक या किसी भी तरीके का बदलाव आपको देखने के लिए नहीं मिलने वाला इंसुलेशन वगर आप देख सकते हैं दोनों ही इंजन के अंदर दोनों कोमन मिलती है हलाकि आपको मैं इंजन दिखा देता हूं यह होने के बाद यह नया स्रीज का इंजन है जो डुएल बीटी डुएल जैट को सपोर्ट करता है और आइडियल स्टोप को सपोर्ट करता है इवन यह पेट्रोल के अंदर आपको हाइब्र ऑप्शन के साथ भी है वेलेवल होता है और यहां पर गाड़ी की जो माइलेज है व प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा क्योंकि एक सब्सक्राइब बटन आपका मेरे लिए बहुत माइन रखता है इससे आपकी प्यार का जो प्यार है आपक कितना प्यार और कितना सपोर्ट हम लोगों को करते हैं तोस्तों चलिए वीड़ीयो को करते हैं आद खतम वीडियो को हरण करने से पहले एक रिक्वैस करना चाहूंगा ठीछ कि बाहरा अगर निकल रहे हैं तो प्लीज मास्क पहने और जो वी गोवर्मेंट की कोविड के लिए गाइडलाइन से उनको जरूर फॉलो करें अपना और अपने परिवार का बहुत जादा खया लखें जल्दी मिलते हैं दोस्तों नए अपडेट वीडियो के साथ में तब तक के लिए जैन दोस्तों